Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का वीडियो विशेष है और उन लोगों के लिए विशेष नहीं है जो इसे नहीं मानते, जो इसे रिलेट नहीं करते, जो इसे समझते ही नहीं हैं और अपने आप को ज़रूरत से ज़्यादा मॉडर्न दिखाने के चक्कर में रहते हैं। बकाया के जो विश्वास करते हैं उनके लिए बिल्कुल उचित है। और ये रिक्वेस्टेड वीडियो हमारी एक दो लोगों की रिक्वेस्ट थी। एक तो बहुत ही प्यारी सी जो है वो फ्रेंड हैं जो कि टू बी फैमिली से हैं, उनका कमेंट था कि दीदी हमें अपनी बेटी की शादी करनी है और रिश्ता वगैरह तय हो गया, बहुत जल्दी शादी करने वाली हूँ, बट मैं कुछ ऐसी चीज़ों को जानना चाह रही हूँ क्योंकि बेटी की शादी जो है वो एक ऐसे परिवार में हो रही है जो परंपराओं को बहुत ज़्यादा मानते हैं, तो मैं चाहती हूँ कि वो हर छोटी बड़ी चीज़ को जो है वो समझ ले, कभी कोई बात ना हो। तो उस तरीके का कमेंट था, तो मैं समझ सकती हूँ अपनी भावनाएं अपनी बेटी के प्रति और ख़ुद के प्रति। व्यक्ति जब जिम्मेदार होता है तो ऐसा ही लगता है। एक कमेंट और था जो कि बच्ची थी, न्यू न्यू शादी हुई है उनकी अभी, उनका कमेंट था जो कि दिल्ली में अभी शिफ्ट हो गए हैं अपने हस्बैंड के साथ। तो चलिए दोनों के लिए वीडियो है, सभी के लिए है ये वीडियो, बट दोनों लोगों के लिए विशेष है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले उन जो कमेंट है उनका ये है कि दीदी हमें सिंदूर किस प्रकार का रखना चाहिए, कैसे रखना चाहिए, कैसे लगाना चाहिए, किस डिब्बी में रखना चाहिए और दिन में कितनी बार लगाएं, कब ना लगाएं। तो इसमें मैं आपके सभी सवालों को जो है वो क्लियर करूंगी। सबसे पहले तो ये कि जब अब तो देखिए ज़माना बदल गया, इतना नहीं इतना बदल गया है कि अब तो मम्मियाँ भी मॉडर्न हो गई हैं और जब मम्मियाँ मॉडर्न हो गई तो बच्चियाँ भी मॉडर्न हो जाएंगी। भाई सीधी सी बात है, जो हम अपने परिवार में देखेंगे वही हम करेंगे, जो हम नहीं देखेंगे वो हम नहीं करेंगे। जैसे जो चीज़ मैंने बचपन से देखी, मैंने अपनी सास को देखा, अपनी मम्मी को देखा, परिवार में और आजी हैं, दादी हैं, उन्हें देखा, तो उनको देख के जो मैंने सीखा तो मैं वही कर रही हूँ। अगर उनको, मेरी मम्मी भी थोड़ी सी मॉडर्न होती या मेरी सास भी थोड़ी और मॉडर्न होती तो शायद ये चीज़ मैं नहीं सीख पाती। तो चलिए मैं बताती हूँ। सबसे पहले तो ये जो बंधन सिंदूर होता है उससे विवाह होता है, हमारे यहाँ उसी से विवाह होता है, आपके यहाँ हो सकता कहीं कहीं आजकल रेड सिंदूर से होने लगा है, लेकिन सबसे अति उत्तम सिंदूर जो है वो बंधन सिंदूर माना जाता है, उसी से विवाह होता है। तो 1.25 तोले के करीब, 250 ग्राम 200 ग्राम, 1.25 तोले के करीब वो सिंदूर आता है और बच्चियों को शादी में जो है वो देते हैं। सिंधोरा रहता है, सिंधोरी सिंधोरा दो चढ़ते हैं, किसी किसी के यहाँ एक चढ़ सकता है लेकिन हमारे यहाँ दो चढ़ते हैं। तो उन दोनों में सिंदूर को ऐसे भर देते हैं इसी में। ये कोई एक दिन का नहीं है, ये कोई शादी का फैशन नहीं कि हमने इसे एक दिन कर लिया और फिर पूरे साल पड़ा हुआ, कोई लेना ही देना नहीं हमें इससे। अगर कोई चीज़ बनी है, परंपराओं में इस्तेमाल हो रही है, उन अग्नि के साथ फेरों में इस्तेमाल हो रही है, तो इसका मतलब इसका महत्व जो है वो हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा है।
तो इस टाइप के दो सिंदूरी सिंदूरा चढ़ते हैं, मैंने कई वीडियो में दिखा चुकी हूँ अभी आपको रिसेंटली। तो ये देखें इस टाइप का भी इसमें देखें आप रेड सिंदूर है इसमें, आप देख सकते हैं। और इसमें मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें ऑरेंज एंड रेड मिक्स है, तो ये बहुत तेज़ी से खुलता नहीं है। तो इसमें ना थोड़ा सा आपको कहीं कहीं दाने दिख रहे होंगे, ऑरेंज और रेड मिक्स। तो इस टाइप का सिंदूरा पहले तो बहुत बड़े बड़े आते थे, अब जो है वो उस टाइप के आने लगे हैं और लकड़ी का ही होता है। तो ये बिटिया को हम लोग जो है 1.25 तोला के करीब सिंदूर भर के जो है वो फेरे के समय इसी को हाथ में लेके बिटिया रानी जो है वो फेरे लगाती हैं। उसके बाद जब विदाई होती है तो ये हम उनको देते हैं, हाथ में देते हैं इस तरीके से, और हाथ में लेकर ही विदाई होती है। जब तक अपने ससुराल नहीं पहुंच जाती तब तक ये चीज़ उनके हाथ में ही रहती है, अपने से टच करके ही रखती है। जब अपने ससुराल पहुँच जाती हैं तब इसे इसके उचित स्थान पर उनकी सास ननंद जो भी हैं वो रख देती हैं। तो ऑरेंज सिंदूर से ही विवाह होता है कन्या का, और ऑरेंज सिंदूर ही हमें जो है वो लगाना चाहिए। ऑरेंज सिंदूर हमें कब तक लगाना चाहिए? शादी के कम से कम 1.25 साल तक, 1 साल तक तो रहता ही रहता है। आप कोशिश करके 1.25 साल तक जो है वो सिंदूर लगाएं ऑरेंज वाला। शादी का जो अपना सिंदूर होता है, जिन सिंदूर से हमने फेरे लिए होते हैं या हम सामान्य जीवन में भी अपना सिंदूर लगा रहे होते हैं, तो सबसे पहले वो सिंदूर अपनी ननन, सास, जिठानी, देवरानी, माँ किसी के साथ नहीं शेयर किया जाता। वो आपके हक का होता है, आपको स्वयं धारण करना चाहिए। वो सिंदूर कोई और ना पहने। जैसे है ना आजकल के हमने कहा जैसे कि माताएं भी बहुत मॉडर्न हो गई हैं, नहीं समझती इन चीज़ों को, लगा लेती हैं। तो मैं बता रही हूँ कि आप लोग मत लगाया करें। बहू रानी का है तो वो बहू रानी का ही रहने दें। वो इसीलिए देखिए जब हमारे बूढ़े पुराने जो करते हैं वो गलत नहीं करते, बहू का एक कमरा ही अलग कर देते हैं। हम उनको गिफ्ट में जो श्रृंगार दान देते हैं, ड्रेसिंग टेबल देते हैं, वो उसी वजह से देते हैं ताकि वो अपना सामान अलग रखें, कोई उनके सामान को ना छुए। और फिर भी अगर आपके साथ रह रही हैं आपकी सास, जिठानी, ननद लगा ले रही हैं, तो ज़्यादा बेहतर है कि आप 2-3 सिंदूर लिक्विड के डालें और सीधा उनको दे दें कि ये आप ले लें और ये आप जो है वो लगाते रहा करें। अपना सिंदूर अपने पहुंच में रखें, ऐसी जगह ना रखें कि वो गिर जाए। शादी का सिंदूर गिरना शुभ नहीं माना जाता है, तो अपनी पहुंच में रखें, उचित स्थान पर रखें और खुद उसे पहने, कोई दूसरा उसे ना पहने, क्योंकि वो आपके अधिकार का सिंदूर है, आपके हक का सिंदूर है। कहते हैं जिन कपड़ों में हम फेरे लेते हैं वो कपड़े किसी को नहीं दिए जाते, और जो सिंदूर होता है वो आपके हक का, आपके अधिकार का होता है, आपके पति के नाम का होता है, तो आपको ही उसे अपने मांग में जो है वो पहनना चाहिए। सिंदूर किन डिब्बियों में ना रखें। सिंदूर कभी भी चांदी में नहीं रखते, इसलिए क्योंकि सिंदूर की तासीर अपने आप में गर्म होती है।
तांबे की डिब्बी में नहीं रखते, सेम सिस्टम है। सिंदूर की तासीर गर्म होती है और तांबे की भी तासीर कहीं ना कहीं तीखी होती है। लोहे की डिब्बी में नहीं रखते। पहले जो कुछ सिंदूरे आते थे उनमें इस टाइप का लॉक लोहे का लगा रहता था, वो बिकना बंद हो गए। तो आप देखिए यही लकड़ी का इसमें एक चूड़ी टाइप का है, ये कस जाता है ना तो आप पटक भी देंगे तब भी ये खुलता नहीं है, बहुत ही मजबूत वाला ये लग जाता है। तो लोहे के डब्बे में भी नहीं रखते। मिट्टी के बर्तन में भी सिंदूर को जो है वो नहीं रखते। शीशे के डब्बे में नहीं रखते। शीशा एक धातु होती है, आजकल बहुत प्रयोग उसका हो रहा है, विग्रह वगैरह बन रहे हैं तो उसी में पीस के मिला के भरा जाता है शीशा, जिसे शीशा को और हम लोग क्या कहते हैं, जिसे पारद भी कहते हैं, तो आप लोग पारद जानते हैं, उसका भी बनता है डिब्बा, उसमें भी नहीं रखना चाहिए। तो रखना किस डिब्बी में चाहिए? आप इसे पीतल की जो है वो डिब्बी में रख सकते हैं। अति उत्तम है कि आप इसे सोने की डिब्बी में रखें। जैसे नहीं है सोने की डिब्बी, मान लीजिए अब भाई किसी की क्षमता नहीं है, अगर है तो अति उत्तम है, अगर नहीं है तो फिर आप इसे जो है वो मट्टी के डब्बे में रखिए, वो सॉरी मट्टी की बोल रही हूँ, लकड़ी के डिब्बे में रखिए या फिर लाख के डिब्बे में रखिए। तो अति उत्तम जो मैं कहूँगी वो है लकड़ी का डिब्बा। आपका जो सिंदूरा है वही इतना चलता है कि वो खूब चलता है, आप उसी में रखिए। 1.25 साल के बाद आप अपने सिंदूर को मिला मिला के लगा सकते हैं। जैसे कि आपका ऑरेंज सिंदूर और लाल सिंदूर दोनों को मिक्स कर लीजिए तो बहुत ही बढ़िया सा रेडिश टोन का कलर आता है। जैसे किसी किसी को नहीं अच्छा लगता ऑरेंज कलर, तो आप दोनों को मिला के रखिए। जो कि शादी का सिंदूर होता है, कहते हैं कि उसमें थोड़ा सा सिंदूर मिला के ही लगाना चाहिए, क्योंकि वो अति उत्तम सिंदूर होता है और आपके जीवन के उस महत्वपूर्ण क्षण से जुड़ा होता है जिसकी कल्पना जो शादीशुदा महिला है वो कर सकती है, क्योंकि बिंदी से तो की नहीं जा सकती। आजकल तो बिंदियाँ बच्चियाँ भी लगाती हैं और शादीशुदा महिलाएं भी लगाती हैं, नॉर्मली फंक्शन में सभी लोग लगा लेते हैं। तो इस प्रकार से। और सिंदूर जब हम पहनते हैं, कभी भी सिंदूर सुबह उठते ही साथ नहीं लगाते। सिंदूर लगाने का नियम ये है कि आप स्नान करिए, मंदिर में आइए, पूजा करिए, माँ गौरी को सिंदूर चढ़ाइए। मंदिर में आपने जो प्रसाद चढ़ाया, थोड़ा सा एक लाइची दाना ही सही, आप उसे ग्रहण करिए, जल पीजिए। फिर जहाँ आपका सिंदूर रखा है वहाँ जाइए। सिंदूर सबके सामने नहीं लगाया जाता, इस बात का ध्यान रखें। जैसे आपकी जिठानी खड़ी है, सास खड़ी है, ननद, कहते हैं कुछ लोगों की नज़र बहुत तेज़ी से लग जाती है, नज़र लग जाती है, तो सबके सामने नहीं लगाते। साड़ी का जो है पल्ला इस टाइप से, साड़ी दुपट्टा जो भी आप लेते हैं, हल्का सा इसको इस प्रकार से सर पर रख के, हल्का सा आप ऐसे सर पर रख के, हाथ रख के, और फिर मांग अपनी जो है वो भरनी चाहिए। एकांत में मांग भरी जाती है, सबके सामने नहीं भरी जाती। तो इस प्रकार से आप अपनी मांग को अच्छे से भरें, खूब लंबा लंबा मांग भरें। जितनी कहते हैं माँ सीता बड़ा लंबा मांग भरती थी, उनको देख के हनुमान जी ने भी सिंदूर पोत लिया कि जब उनको ये बात पता चली कि ज़्यादा सिंदूर लगाने से लंबी उम्र होती है, तो उन्होंने ही पोत लिया कि हम तो पूरे बदन पे पोत लेंगे, हमारे राम प्रभु तो जो है वो तो ऐसे अमर हो जाएंगे कि पूछिए मत। तो इसी प्रकार से खूब लंबी मांग भरनी चाहिए, क्योंकि जब आप थोड़ा सा कुछ बच्चियाँ होती हैं जो बिंदी की तरीके से हल्का सा रख लेती हैं, बिल्कुल पता ही नहीं चलता लगाया कि नहीं लगाया। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि आप रोज़ स्नान ध्यान करते हैं, दिन में 2-3 बार फेस वॉश ही कर लेते हैं, फेस पैक ही लगा लेते हैं, इस टाइप की चीज़ों का जब आप प्रयोग करते हैं तो वो आगे से धुल जाता है, जो कि शुभ नहीं होता। तो आप जब लंबी मांग भरेंगे तो क्या होगा कि आगे का अगर धुल भी जाएगा तो पीछे पीछे जो है वो लगा रहेगा, धुलेगा नहीं। तो इस प्रकार से लगाएं। और जब आप सिंदूर लगा लें तो सिंदूर को रख के आंचल से ही उनके ऐसे, इसी को आंचल को ऐसे पकड़ के, छोरा पकड़ के, इसका कोना जो है इसे पकड़ के सिंदूर के जो है इसे हाथ जोड़ के उन्हें प्रणाम करते हैं। सिंदूर सबसे शुद्ध होता है। माँ गौरी, माँ लक्ष्मी, माँ पार्वती सबको सिंदूर चढ़ता है, अति शुद्ध माना जाता है सिंदूर। तो उनको प्रणाम करके कि हे प्रभु, आपने हमें जिस प्रकार इसका अधिकारी बनाया है, सदैव इसका अधिकारी ऐसे ही बनाए रहें, अपनी कृपा सदैव हम पर बनाए रहें। और बहुत सौभाग्य की बात होती है जब आप सिंदूर के अधिकारी बन जाते हैं। जैसे मैंने देखा है कुछ लोगों को, मुझे इस टाइप के लोग बिल्कुल नहीं पसंद है, तो अगर कोई अपने चैनल पर है तो भाई बुरा ना माने, भाई मुझे नहीं पसंद है तो नहीं पसंद है। जो सिंदूर, बिंदी, आलता, चूड़ी, इन सब के अधिकारी होते तो हैं, लेकिन फिर भी अपना जीवन ऐसे व्यतीत करते हैं, इस प्रकार व्यतीत करते हैं जैसे ये सौभाग्य तो ईश्वर ने इन्हें दिया ही नहीं है, ये इस सौभाग्य के लायक ही नहीं है, इस टाइप का जीवन व्यतीत करते हैं। तो मैं आपसे कहूँगी कि देखिए, आप अच्छे से रहा करिए, बढ़िया से मांग भर के रहा करिए, बढ़िया से बिंदी लगाया करिए। उससे क्या होगा, माँ लक्ष्मी, माँ गौरी, माँ पार्वती सब आपके ऊपर प्रसन्न रहते हैं। क्योंकि जब हम अपना स्वरूप किसी में देखते हैं और किसी का स्वरूप खुद में देखते हैं तो जीवन अपने आप जो है वो सुगम हो जाता है। तो जैसे माँ गौरी को सिंदूर चढ़ाना अति आवश्यक है, वैसे खुद भी सिंदूर लगाया जाता है। सिंदूर लगाने के और कई फ़ायदे हैं। कहते हैं कि जब माथे पर सर पे जिम्मेदारियाँ आती हैं तो बच्चियाँ विचलित होने लगती हैं। सिंदूर का एक अलग मैं आपको तरीका बताऊँ, जब सर पे जिम्मेदारियाँ आने लगती हैं तो बच्चियाँ विचलित होने लगती हैं, घबराने लगती हैं, उन जिम्मेदारियों से डर जाती हैं। सिंदूर लगाने से आपके माथे को वो शांति, संतुष्टि मिलती है, आप में सहन शक्ति आती है अपने आप को और निखारने की, और बहुत ही अच्छे से आप जो है उन चीज़ों का पालन कर लेते हैं अपने वैवाहिक जीवन में जिनको आपको करना चाहिए। तो सिंदूर जैसी चीज़ से कभी परहेज नहीं करना चाहिए। कुछ लोगों को हो सकता है कि सिंदूर लगाने से जो है वो इन्फेक्शन होता हो या कोई और बात हो, तो आप ऐसे में क्या करें, आप अच्छी क्वालिटी का सिंदूर खरीदें। सिंदूर बहुत केमिकल से बनता है, इतने केमिकल से बनता है कि व्याख्या कर पाना मुश्किल है, तो किसी एक चीज़ को कह पाना आसान नहीं है। बहुत केमिकल के साथ सिंदूर बनता है, तो कोशिश करके क्या करें, अच्छी क्वालिटी का सिंदूर खरीदें, विश्वसनीय दुकान से ख़रीदें।
जैसे कि पूजा वाली शॉप पे सिंदूर मिलता है, अगर आप उनसे मांग रहे हैं तो कह के कि भैया हमें अच्छा वाला सिंदूर दीजिए, भले ही आप कितने पैसे ले लीजिए लेकिन अच्छा सिंदूर दीजिए, बढ़िया वाला सिंदूर दीजिए हमें। जैसे कुछ बच्चियाँ कहती हैं कि हम लिक्विड वाला सिंदूर दीदी लगाते हैं, तो हाँ आप लगा सकते हैं, लिक्विड वाला सिंदूर लगा लीजिए और थोड़ा सा अपना जो शादी वाला सिंदूर है उसको भी हल्का हल्का उसके ऊपर भर लीजिए, बिल्कुल नहीं गिरता, बिल्कुल नहीं बहता। आपको मैं क्या बताऊँ कि मैं अपनी मांग कितनी लंबी भरती हूँ, आपको बता नहीं सकती। तो हम पॉइंट तक मांग भरती हूँ, हस्बैंड तक मेरे कहते हैं अरे अब मतलब शादी से तो पहले जब मैं कभी कभी भूल जाती थी तो कहते थे अरे ऐश्वर्या आज तुमने सिंदूर नहीं लगाया, और कभी कभी तो वो खुद कहने लगते कितनी लंबी मांग भर लेती हो भाई, <laughs> क्या चाहती हो तो मैं बुढ़ापे में परेशान रहूँ, इतनी लंबी मांग क्यों भरती हो। तो ये सौभाग्य की बातें होती हैं। ईश्वर ने अगर आपको इस लायक बनाया है, ये सौभाग्य आपको प्रदान किया है, तो उनका लाभ उठाएं, अपमान ना करें। जब महिला शादीशुदा होती है और उसके बाद सिंदूर नहीं लगाती है, मांग में सिंदूर नहीं भरती, यह सिंदूर भी उसके लिए एक फैशन के तौर पर होता है। कभी कोई त्यौहार आ गया, जैसे करवा चौथ और इस टाइप के त्यौहार आ गए, तो फैशन के तौर पर एक बिंदी जैसा छोटा सा लगा लिया, तो ये भी सिंदूर का अपमान ही होता है। और जब हम अपने हाथों से ही अपने सुहाग का अपमान करते हैं तो परिणाम क्या हो सकते हैं ये तो आप स्वयं खुद जान सकते हैं। तो ऑरेंज सिंदूर मैं आपको दिखाऊं, इस टाइप का होता है, इसी से शादी होती है और बहुत ही पवित्र माना जाता है ये वाला सिंदूर। तो इसी से जो है शादी करते हैं, इसे ही जो है बंधन सिंदूर कहते हैं और इसी को मांग में भरते हैं। ये 1.25 तोला की मात्रा में आता है, जिसे हम बच्चियों को सिंदूरे में भर के देते हैं। जैसे एक ये सिंदूर है मेरे पास, और मैं इसे थोड़ा सा आपको ना अलग से दिखाती हूँ क्योंकि इसमें मिरर लगा हुआ है। तो ये इस टाइप का, इसमें देखें भरने वाला स्टैंड है। और ये ना बंगाली सिंदूर है, इसका कलर बहुत ही गजब का है। मेरी एक फ्रेंड थी, वो गई थी कलकत्ता एक बार, मैं भी जा चुकी हूँ, एक बार वो गई थी, तो ये ना मैंने उनसे मंगवाया था। तो एक छोटी सी डिब्बी लेके आई थी, 50 की आई थी, और इसमें इस टाइप का स्टैंड, बहुत ही गजब का सिंदूर लगता है, बहुत ही बढ़िया सा इसका रेड कलर है। तो अब मैं क्या करती हूँ, सब शादी को बहुत लंबा टाइम हो गया, तो इसको भी भरती हूँ और आगे से थोड़ा सा ऐसे लगा लेती हूँ। इससे क्या होता है, गर्मियों में सिंदूर आपका बहता नहीं है। तो अगर मैं तो यही कहूँगी, ईश्वर ने अगर आपको ये सौभाग्य प्राप्त किया है तो जो लोग नहीं लगाते हैं वो ज़रूर लगाएं। जैसे हमारी एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने कहा था कि दीदी मैं अपनी बेटी को इतना समझाती हूँ लेकिन वो नहीं लगाती, नहीं लगाती। वो कहती मम्मी अरे अच्छा नहीं लगता, अरे अब जीन्स पे कौन लगाए। अरे जीन्स पर ज़िंदगी की और जो बचपन से जवानी तक का जो सफ़र होता है वो बिना सिंदूर के ही तो गुजारते हैं। जब ये मौका मिला है तो हमें इसका भी पूरा लाभ उठाना चाहिए। अगर किसी को ये पता ही चल जाए कि आप शादीशुदा हैं, सिंदूर लगाने से तो क्या फ़र्क पड़ता है भाई, जो है वो है। तो कुछ चीज़ें होती हैं जो खुद को संतुष्टि देती हैं, आपके पति को भी संतुष्टि देती हैं। कहा तो यहाँ तक जाता है कि जब पति अपनी पत्नी को मांग में सिंदूर लगाए देखता है तो उसे एक अजीब ही संतुष्टि प्राप्त होती है, जिसकी व्याख्या शब्दों में कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है।
तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा वीडियो। सिंदूर सूतक पातक में ग्रहण में नहीं लगाते हैं, और सिंदूर कब नहीं लगाते, कैसे पहनते, मैं किसी और वीडियो बना दूंगी। ये वीडियो धीरे धीरे बहुत लंबी हो रही है, तो आशा करती हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है और आप लोग मेरी बात से सहमत हैं कि हाँ सिंदूर हमें रोज़ लगाना चाहिए, तो सब लोग कमेंट करिएगा। कौन कौन रोज़ लगाता है इसका भी कमेंट करिएगा। मैं मिलती हूँ विद न्यू वीडियो, तब तक के लिए जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye bye friends, bye bye. और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलें।